Hello students, how are you? I hope you are enjoying your good health. I am Naveen. Welcome to my YouTube channel Basic Maths on your Tips. और इस वीडियो में हम करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जिसमें हमें Boxes को फिल करना है और जो भी Boxes में हम नंबर भरेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं इस बॉक्स और इस बॉक्स में जो भी हम नंबर भरेंगे उसको मल्टीप्लाई करने पर 21 आना चाहिए और इन दोनों Boxes में जो भी हम भरेंगे उसका सम जो है वो 8 आना चाहिए। उसी तरह से इन दोनों Boxes में जो भी भरा जाएगा उसका डिफरेंस 5 आना चाहिए और इन दोनों Boxes में जो भी भरेंगे उसका जो है प्रोडक्ट वो 9 होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए मैंने इस क्वेश्चन को रीराइट कर लिया है और जो Boxes थे ना मैंने उनको नाम दे दिया है कि जैसे ये Boxes जो है मेरा ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ कि ए और बी की जो मल्टीप्लाई है यानी कि उनका प्रोडक्ट जो है वो 21 है, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि ए बी जो है मेरे पास वो किसके इक्वल है, 21 के इक्वल है। उसके बाद मैं ये भी देख पा रहा हूँ कि बी और डी जो है, बी डी वो हमारा 9 के इक्वल है। बी और डी का प्रोडक्ट जो है वो 9 के इक्वल है। इसके अलावा और मुझे क्या मालूम है, देखिए यहाँ पर ए प्लस सी जो है वो 8 है, तो मैं यहाँ इसको लिख सकता हूँ कि ए प्लस सी का जो सम है वो 8 के इक्वल है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो C minus D, C minus D यानी कि इनका डिफरेंस जो है वो क्या है, 5 है। तो देखिए जैसे कि इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट मान लूँ और इसको मैं मान लेता हूँ सेकंड। तो अगर मैं दोनों इक्वेशन को अगर आपस में मतलब सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन में से घटा देता हूँ, तो देखिए मैं यहाँ यहीं घटा लेता हूँ उसको। यहाँ पर मैंने एक लाइन खींची और क्योंकि सेकंड इक्वेशन घटा रहा हूँ तो मैं सेकंड के साइन चेंज कर दूंगा यहाँ पर इस तरह से। तो यहाँ देखिए एक प्लस का सी और एक माइनस का सी यहाँ कैंसिल हो जाता है और उसके बाद यहाँ पर बचता है ए और प्लस डी, तो ए प्लस डी जो है वो इक्वल हो जाएगा। तो 8 में से यहाँ 5 चले जाएंगे क्योंकि प्लस माइनस माइनस होगा, तो यह जगह यहाँ पर 3। तो इस तरह से ए प्लस डी जो है वो 3 के इक्वल मिल जाता है मुझे यहाँ। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर हमें ए बी जो है वो 21 के इक्वल दिया हुआ है, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि ए बी जो है वो मेरा 21 के इक्वल है और मैं यहाँ पर डिवाइड करा देता हूँ ए से दोनों तरफ, divide by A on both side. तो जब मैं ए से इसको डिवाइड कराऊंगा तो यहाँ हो जाएगा ए बी अपॉन में A is equal to 21 upon में ए। तो यहाँ पर ए से ए कैंसिल हो जाता है, तो मेरे पास जो है बी की वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है 21 अपॉन ए। उसी तरीके से दूसरी साइड अगर मैं देखूं तो मुझे यहाँ पर मालूम है कि बी डी जो है वो 9 के इक्वल है, तो इसमें मैं डी से दोनों तरफ डिवाइड करा रहा हूं, तो divide by D on both side.
तो जब मैं डी से इसको दोनों तरफ डिवाइड कराऊंगा तो यहाँ पर मैं डी लिखूंगा और nine के नीचे भी डी लिखूंगा इस तरह से। तो यहाँ पर डी से डी जो है वो यहाँ कैंसिल हो जाता है। अब उसके बाद मेरे पास बचता है बी की वैल्यू जो है nine अपॉन डी। तो अब देखिए आप यहाँ पर देखिए बी की value twenty one upon A है और यहाँ पर बी की वैल्यू nine अपॉन डी है। तो दोनों का लेफ्ट हैंड साइड जो है वो इक्वल है, दोनों तरफ देखिए बी है, दोनों का लेफ्ट हैंड साइड जो है एक दूसरे के इक्वल है, तो इसका मतलब इन दोनों का राइट हैंड साइड भी एक दूसरे के इक्वल होगा। तो इसके बिहाफ पर मैं लिख सकता हूँ कि ट्वेंटी वन ए जो है वो किसके इक्वल हो गया मेरा, nine अपॉन डी के इक्वल हो गया। ठीक है, अब मैं यहाँ इन दोनों की क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कराऊंगा, तो मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर कि by cross multiplication, cross multiplication होगी तो यहाँ ट्वेंटी वन डी मतलब इसकी इससे हो जाएगी और nine ए। अब मैं इसको थोड़ा रिड्यूस कर लेता हूँ, तो इसको डिवाइड बाय थ्री कर देता हूँ, थोड़ा और रिड्यूस हो जाएगा। तो डिवाइड बाय थ्री, क्योंकि दोनों तरफ ये है थ्री से कट हो सकता है ऑन बोथ साइड। तो यहाँ पर थ्री को इससे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर सेवन डी, और nine ए को थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर थ्री ए। तो यहाँ सेवन डी जो है वो थ्री ए के इक्वल आ गया है। अब देखिए पीछे हमने दो इक्वेशन जो है आपस में सब्ट्रैक्ट की थी, तो यहाँ पर हमारे पास आया था ए प्लस डी जो है वो थ्री के इक्वल है। अब मैं इसका यूज करूंगा तो मैं यहाँ लिख लूंगा कि ए प्लस डी जो है मेरा यहाँ पर वो है थ्री के इक्वल। अब मैं इसको क्या करता हूँ, मल्टीप्लाई करा रहा हूँ दोनों तरफ थ्री से। अब मैं ये क्यों करवा रहा हूँ यहाँ भी आपको पता चलेगा। तो यहाँ multiply by three, three on both side, तो यहाँ हो जाएगा three A plus three D equal to nine. यहाँ दोनों तरफ थ्री से मल्टीप्लाई करा दी। उसके थ्री ए जो है अभी अभी मैंने निकाला है, किसके इक्वल निकाला है वो मैंने सेवन डी के इक्वल निकाला हुआ है यहाँ। तो यहाँ पर थ्री ए जो है मैं यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, सेवन डी लिख सकता हूँ। Seven D plus three D जो है वो nine के इक्वल हो गया यहाँ पर। तो इसका मतलब ये है कि ये हो गया हमारा टेन डी जो है वो nine के इक्वल है, तो डी की वैल्यू आ जाती है nine अपॉन में टेन इस तरह से, जिसको हम बोल सकते हैं कि ज़ीरो पॉइंट nine, यानी कि डी जो है मुझे मालूम चल चुका है जो कि ज़ीरो पॉइंट nine है। अब बाकी की जो वैल्यूज़ हैं वो हम भरेंगे इस तरह से। अब मैं आ जाता हूँ क्वेश्चन पर कि मैं यहाँ क्वेश्चन पर आ गया हूँ। जैसे कि ये क्वेश्चन था, मुझे Boxes फिल करने थे, जिसमें मैंने अभी डी की वैल्यू निकाल ली है जो कि है ज़ीरो पॉइंट nine. तो इसी से हम बाकी वैल्यूज निकाल लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे मालूम है कि c minus D जो है वो फाइव के इक्वल है, तो मैं इसी का यूज कर लेता हूँ यहाँ पे कि c minus D जो है वो मेरा वो फाइव के इक्वल है, जिसमें से c minus अब जीरो डी जो है वो ज़ीरो पॉइंट nine है is equal to five इस तरीके से लिख लें। अब ये जो है ज़ीरो पॉइंट nine उधर जाके प्लस हो जाएगा तो five plus zero point nine यानी कि सी की वैल्यू जो आ जाती है, वो आ जाती है फाइव पॉइंट nine. तो मैं यहाँ पर फिल कर सकता हूँ कि सी की वैल्यू है फाइव पॉइंट nine. उसी तरीके से देखिए यहाँ पर ए प्लस सी जो है वो एट के इक्वल है तो देखिए यहाँ ए प्लस सी जो है वो एट के इक्वल है तो यहाँ पर मुझे ए नहीं मालूम है तो ए प्लस सी अभी अभी मालूम चला है क्या है five point nine is equal to eight. तो ए निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एट में से फाइव पॉइंट nine को लेस कर देंगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी टू पॉइंट वन। तो मैं यहाँ फिल कर देता हूँ कि ये जो है टू पॉइंट वन आ गया। अब देखिए अब सिर्फ हमारे पास बचा है बी, बी कैसे निकालना है, तो ए और बी का प्रोडक्ट ट्वेंटी वन है, तो मैं ये यूज़ कर रहा हूँ कि यहाँ पर है ए इंटू बी जो है वो ट्वेंटी वन के इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पर ए जो है मुझे मालूम है कि टू पॉइंट वन है, बी नहीं मालूम, तो बी निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, ट्वेंटी वन अपॉन में टू पॉइंट वन, तो यहाँ पर पॉइंट को हटा देंगे तो ऊपर लगा देंगे टेन, तो यहाँ ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन कट गया, तो यहाँ बी की वैल्यू जो आ जाती है वो आ जाती है टेन। तो यहाँ पर हम इसको फिल कर देते हैं कि बी जो है वो टेन के इक्वल है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो इसी तरह के और क्वेश्चंस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर। तो आप प्रैक्टिस कीजिए और इम्प्रूव कीजिए अपनी maths को। Good bye.